Welcome back friend, दोस्तों नमस्कार। यहाँ पे देखिए मेरे भाई स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा, PAC की महिला वाहिनियों के लिए नागरिक पुलिस से दी जाएगी आरक्षी। कहने का मतलब यह है, आज के न्यूज़पेपर में दिया है भर्ती से रिलेटेड, ठीक है, जो आपकी वैकेंसी आने वाली है, जो पाँच साल बेसब्री से आप लोग इंतजार कर रहे हो पाँच साल से, उसका जो है यहाँ पे देख लीजिए बाकायदा न्यूज़पेपर में ये खबर छप चुकी है कि भैया पैंतीस हज़ार सात सौ सत्तावन वैकेंसी जो है आपकी रिलीज होने वाली है। बहुत ही जल्द इसका नोटिफिकेशन जारी होने वाला है। आज के खबर में यहाँ पे देख लीजिए लखनऊ में दिया गया है, लखनऊ के पेपर में, ठीक है। इन पदों पर होनी है सीधी भर्ती। आरक्षी नागरिक पुलिस के छब्बीस हज़ार दो सौ दस, फायरमैन के एक हज़ार सात, आरक्षी PAC के आठ हज़ार पाँच सौ चालीस, कुल पदों की संख्या पैंतीस हज़ार सात सौ सत्तावन है, ठीक है। यहाँ पे देखिए जो तीन बटालियन बनी है, कहाँ पे, गोरखपुर में, बदायूं और लखनऊ में। टोटल पदों की संख्या यहाँ पे टोटल है छत्तीस सौ, जो इस बार महिलाएं सिलेक्शन लेंगी, ठीक है। छत्तीस सौ महिलाएं PAC में जाएंगी इस बार। ओके, क्लियर हो गया होगा। तीन से पाँच वर्ष तक की सेवा के बाद वापस थाने में हो सकेगी तैनाती। कहने का मतलब यह है पैंतीस हज़ार, यहाँ पे देखो जो छब्बीस हज़ार दो सौ दस यहाँ पे पद है, इसमें से बीस प्रतिशत निकालोगे तो लगभग बावन सौ कुछ हो रहा है। इसी में से बावन सौ में से लगभग तीस सौ पद इसके लिए स्वीकृत किए गए हैं, जहाँ पे तीन बटालियन बनी है, गोरखपुर, बदायूं और लखनऊ। उसी बावन सौ में से छत्तीस सौ महिलाओं को ले लेंगे और तीन से पाँच साल तक वो वहाँ पे बटालियन में काम करेंगी, then उसके बाद वापस से इनको सिविल पुलिस में भेज दिया जाएगा। ऐसे सिलसिला चलता रहेगा, जैसे जैसे भर्ती आती रहेगी उसमें से छत्तीस सौ ले लेंगे, उसके बाद जो बचेंगे सिविल पुलिस में काम करेंगे, चार साल तक काम करने के बाद फिर वापस से आ जाएंगे, ठीक है। ये सिलसिला ऐसे चलता रहेगा, क्योंकि ये नियमावली में सिर्फ पुरुष का है, महिलाओं का उसमें कोई जिक्र नहीं, इसलिए ऐसा नियम को ये लोग बनाए हैं। तो भैया न्यूज़ की खबर बहुत अच्छी है, बहुत जल्द नोटिफिकेशन जारी होने वाला है। बाकी इसको पढ़ना चाहते हो पढ़ सकते हो, पूरा हम बता दिए मतलब ही, ठीक है, कि PAC की छत्तीस सौ स्वीकृत हो गई भर्ती महिलाओं के लिए, इस बार वो जाएंगी PAC में। कहाँ पे, गोरखपुर, बदायूं और लखनऊ बटालियन बन चुकी है। छत्तीस सौ महिलाओं का सिलेक्शन होना है इस बार भी। और जो छब्बीस सौ दो सौ दस पद हैं, इसी में से बीस परसेंट निकालोगे तो टोटल यहाँ पे देखिए पाँच हज़ार दो सौ महिलाएं होंगी। इसी में से इसी में से छत्तीस सौ को सिलेक्शन ले लेंगे वो लोग PAC में, और ये लोग कम से कम तीन से पाँच वर्ष तक काम करेंगी PAC में, then उसके बाद वापस से इनको भेज दिया जाएगा सिविल पुलिस में, ठीक है। इसलिए किया जा रहा है क्योंकि ज़्यादा जैसे लंबे टाइम तक नहीं रह पाएंगे, क्योंकि फिटनेस उसमें बहुत ज़रूरी है PAC में। तो भैया इसको पढ़ना चाहते हो पढ़ सकते हैं, वैकेंसी बहुत जल्द आने वाली है, इसको हम जल्दी से रीड कर देते हैं तेज़ी के साथ, ठीक है, फटाफट। यहाँ पे देखो जूम करते हैं। गोरखपुर, बदायूं और लखनऊ में स्थापित होने वाली PAC की तीन महिला वाहिनियों के लिए नागरिक पुलिस से सिपाही देने का निर्णय हुआ है। उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड में जल्द पैंतीस हज़ार सात सौ सत्तावन पदों पर सिपाही की सीधी भर्ती की प्रक्रिया शुरू करने जा रहा है। इसके तहत नागरिक पुलिस के छब्बीस हज़ार दो सौ दस सिपाही के, यहाँ देखो छब्बीस हज़ार दो सौ दस सिपाही भी भर्ती किए जाने हैं। तय हुआ है कि नागरिक पुलिस में भर्ती होने वाली करीब बावन सौ महिलाएं उसके बाद में से पच्चीस सौ छब्बीस पीएससी की महिलाओं वाहिनियों में भेजी जाएंगी। ठीक है, पच्चीस सौ छब्बीस पद इतने हैं स्वीकृत किए गए छत्तीस सौ और पच्चीस सौ छब्बीस महिलाएं भेजी जाएंगी। पीएससी की महिलाओं वाहिनियों में सिपाहियों को तीन से पाँच वर्ष तक के लिए तैनात किया जाएगा। इसके बाद वापस से उनको नागरिक पुलिस में भेज दिया जाएगा। अपनी सेवा सेवा काल की बाकी अवधि के लिए दौरान, उसके बाद देखो बाकी जो उनकी अवधि बचेगी उसके दौरान वे थाने पुलिस की विभिन्न शाखाओं में कार्य कर सकेंगी। दरअसल पीएससी की नियमावली में महिलाओं का कोई जिक्र नहीं है और कोई प्रावधान वहां पे नहीं है। वहीं कुछ वर्ष वर्ष की नौकरी के बाद उनकी फिटनेस को लेकर भी समस्या आने की संभावना को मद्देनज़र रखते हुए यह निर्णय लिया गया है। डीजी भर्ती आर के विश्वकर्मा ने बताया कि नागरिक पुलिस पुलिस भर्ती में होने वाले छब्बीस हज़ार दो सौ दस सिपाहियों में से बीस प्रतिशत महिलाएं सिपाही भी होंगी। इस इस तरह नागरिक पुलिस की करीब पाँच हज़ार पाँच हज़ार दो सौ महिलाएं सिपाही का चयन होने के बाद उनमें से पच्चीस सौ छब्बीस महिलाओं को पीएससी की, यहाँ देखो जूम करते हैं, यहाँ पे देखिए पीएससी की महिलाओं की वाहिनियों में तैनात किए जाएंगे। छत्तीस सौ जो पद स्वीकृत हैं उसमें से जो बावन सौ पास होंगी सिविल पुलिस की, इसी में से छत्तीस सौ स्वीकृत किया गया, उसी में से पच्चीस सौ छब्बीस महिलाओं को वाहिनी में भेजा जाएगा। ये तीन से पाँच वर्ष तक की सेवा देंगी, उसके बाद इनको वापस से नागरिक पुलिस में भेज दिया जाएगा। इस यहाँ देखो, इस दरमियान होने वाली नई भर्तियों के दोबारा महिलाओं की सिपाही भर्ती का चयन कर पीएससी में भेजा जाता रहेगा। गौरतलब है कि ये महिलाएं वाहिनी लखनऊ, गोरखपुर, बदायूं में स्थापित करने की वकायत जारी है। इसके लिए मुख्यमंत्री ने छत्तीस सौ पद स्वीकृत की मंजूरी दे दिए हैं। ठीक भैया, खबर आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना। बहुत ही अच्छी खबर है, इस बार महिलाओं की बल्ले बल्ले है। ये लोग जा रहे हैं पीएससी में। टोटल पदों की संख्या पैंतीस हज़ार सात सौ सत्तावन पद और बहुत ही जल्द नोटिफिकेशन जारी होने वाला है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। Thank you, धन्यवाद।